नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube channel exam learner में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम लोग current affairs 2020 में राष्ट्रीय घटनाक्रम से जुड़े प्रश्नों को देखेंगे, जिसमें आपको जनवरी 2020 से अगस्त 2020 तक के प्रश्न इसमें देखने को मिलेंगे। तो दोस्तों, वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिएगा और चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके साथ में बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, इससे आने वाले अगले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको पहले मिल जाए और इसका पीडीएफ आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगा। नीचे डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक दे दिया गया है, वहाँ से ज्वाइन करके आप पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहला प्रश्न है आपका कि 29 जुलाई 2020 को केंद्रीय मंत्रिमंडल ने राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 को मंजूरी प्रदान की। इससे संबंधित निम्न कथनों पर विचार कीजिए। पहला जो कथन दिया गया है कि यह राष्ट्रीय शिक्षा नीति 1976 की जगह लेगा, तो ये जो है आपका पहला गलत है। राष्ट्रीय शिक्षा नीति जो है यह 1986 के राष्ट्रीय शिक्षा नीति का जगह लेगा, ना कि 1976 की। तो ये जो है आपका पहला गलत हो जाएगा। दूसरा दिया गया है कि राष्ट्रीय शिक्षा नीति का अंतिम प्रारूप तैयार करने हेतु इसरो के पूर्व अध्यक्ष डॉक्टर के कस्तूरी रंगन की अध्यक्षता में एक समिति गठित हुई थी। तो ये जो है आपका सही है। उसके बाद जो है तीसरा दिया गया है कि अनुसंधान संस्कृति को बढ़ावा देने के लिए राष्ट्रीय अनुसंधान फाउंडेशन की स्थापना की जाएगी। तीसरा भी जो है आपका सही है। उसके बाद जो है आपका चौथा दिया गया है, इसमें मानव संसाधन विकास मंत्रालय का नाम बदलकर शिक्षा मंत्रालय कर दिया गया है। तो ये भी आपका सही है। तो उपयुक्त कथनों में से कौन सा कथन सही है ये आपको बताना है। तो यहाँ जो है आप देख सकते हैं पहला कथन जो है वो आपका गलत है, दूसरा सही है, तीसरा सही है और चौथा, यानी कि दो तीन चार वो है आपका सही है। तो ऑप्शन आप देख सकते हैं विकल्प जो है आपका बी से हो जाएगा, केवल दो तीन चार जो है सही है। आगे बढ़ते हैं हम। अगला प्रश्न है 11 जुलाई 2020 को भारत में किस वर्ष हुई बाघों की गणना ने विश्व के सबसे बड़े कैमरा ट्रैप वन्यजीव सर्वेक्षण होने का नया गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी सही हो जाएगा, वर्ष 2018 का। और भारत में जो है बाघों की संख्या कितना है तो उनतीस सौ सड़सठ है टोटल। और सर्वाधिक बाघ कहाँ पर हैं तो वह मध्य प्रदेश में है, कितना तो 526 बाघ हैं। नेक्स्ट आपका 9 से 11 जुलाई 2020 के मध्य वर्चुअल सम्मेलन इंडिया ग्लोबल वीक 2020 का आयोजन कहाँ किया गया? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, ब्रिटेन में आयोजित किया गया था। नेक्स्ट आपका 29 जुलाई 2020 को केंद्रीय मंत्रिपरिषद द्वारा मंजूर राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 का लक्ष्य किस वर्ष तक 100% युवा और प्रौढ़ साक्षरता को प्राप्त करना है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, वर्ष 2030 तक। नेक्स्ट आपका हाल ही में रक्षा मंत्रालय द्वारा कब भारतीय सेना में महिला अधिकारियों को अस्थायी कमीशन प्रदान किया गया? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, 23 जुलाई 2020 को।
नेक्स्ट आपका 11 जुलाई 2020 को किस राज्य में देश की पहली राज्य स्तरीय ई लोक अदालत शुरू की गई है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, छत्तीसगढ़ में राज्य स्तरीय जो है ई लोक अदालत की शुरुआत की गई है। नेक्स्ट आपका 7 जुलाई 2020 को केंद्रीय विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी मंत्री डॉक्टर हर्षवर्धन और केंद्रीय कृषि एवं किसान कल्याण मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर ने भारत में नैनो आधारित कृषि इनपुट और खाद्य उत्पादों के मूल्यांकन हेतु दिशा निर्देश जारी किए। इससे संबंधित निम्न कथनों पर विचार करें। तो पहला जो कथन दिया गया है आपका कि ये दिशा निर्देश नीति निर्माताओं और नियामकों को भारत के कृषि इनपुट और खाद्य क्षेत्र में नए नैनो आधारित उत्पादों के लिए प्रभावी प्रावधानों को तैयार करने में मदद करेंगे। तो ये जो है आपका सही है। उसके बाद दूसरा दिया गया इसे विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी विभाग द्वारा तैयार किया गया है, तो ये जो है आपका गलत है। उसके बाद जो है तीसरा दिया गया है कि ये दिशा निर्देश एनएम से बने नैनो कंपोजिट और सेंसरों पर भी लागू होते हैं, तो यहाँ जो है तीसरा सही है। तो उपयुक्त कथनों में से कौन सा कथन सही है ये आपको बताना है। तो पहला सही है आपका, उसके बाद तीसरा सही है, दूसरा जो है आपका गलत है। तो एक और तीन जो है वह सही हो जाएगा। तो आप देख सकते हैं विकल्प बी ऑप्शन जो है सही हो जाएगा, एक एवं तीन सही हैं। नेक्स्ट आपका 17 जून 2020 को भारत निर्विरोध संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद यूएनएससी का अस्थायी अस्थायी सदस्य चुना गया। इससे संबंधित निम्न कथनों पर विचार कीजिए। पहला दिया गया है कि भारत को सुरक्षा परिषद के 15 सदस्यीय समिति के लिए एशिया प्रशांत क्षेत्र से चुना गया है, तो ये जो है आपका सही है। उसके बाद जो है दूसरा दिया गया है भारत वर्ष 2020 से 2022 तक सुरक्षा परिषद का अस्थायी सदस्य रहेगा, तो ये जो है आपका गलत है। उसके बाद जो है तीसरा है कि भारत को एक सौ बानवे वैध मतों में से एक सौ चौरासी वैध मत मिले, तो ये आपका जो है सही है। तो उपयुक्त कथनों में से कौन सा कथन सही है ये आपको बताना है। तो आप देख सकते हैं पहला सही है और तीसरा सही है, दूसरा जो है वो आपका गलत है। तो एक और तीन वह सही है आपका, यानी कि विकल्प सी जो है आपका सही हो जाएगा। अगला प्रश्न अब आपका कि 4 जून 2020 को केंद्र सरकार ने देश भर के किन क्षेत्रों में अपनी तरह का पहला urban learning internship programme TULIP launch किया है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी से होगा, स्थानीय शहरी निकायों में। नेक्स्ट आपका 2 जून 2020 को फिल्म मीडिया इकाइयों को तर्कसंगत बनाने तथा स्वायत्त निकायों की समीक्षा पर गठित विशेषज्ञ समिति ने अपनी रिपोर्ट केंद्रीय सूचना प्रसारण मंत्री प्रकाश जावड़ेकर को सौंपी। इस समिति के अध्यक्ष कौन थे?
तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए बिमल जुल्का। और बिमल जुल्का जो है वर्तमान में क्या है? तो यह मुख्य सूचना आयुक्त हैं। क्या है? तो मुख्य सूचना आयुक्त हैं वर्तमान में बिमल जुल्का। नेक्स्ट है आपका 3 जून 2020 को केंद्रीय मंत्रिमंडल ने कृषि उपज व्यापार और वाणिज्य संवर्धन और सुविधा अध्यादेश 2020 को मंजूरी दी। इस अध्यादेश का मुख्य उद्देश्य क्या है? तो आप देख सकते हैं ऑप्शन यहाँ। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन सी, कृषकों को कृषि उपज मंडी समिति से बाहर व्यापार के अतिरिक्त अवसर उपलब्ध कराना इसका जो है मुख्य उद्देश्य है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका 3 जून 2020 को किसने बिजली में अखिल भारतीय रियल टाइम मार्केट लॉन्च किया? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी से हो जाएगा आर के सिंह। आर के सिंह जो है ये केंद्रीय विद्युत ऊर्जा राज्य मंत्री हैं। डी ऑप्शन जो है सही हो जाएगा। नेक्स्ट आपका 8 जून 2020 को केंद्रीय मंत्रिमंडल ने किस मंत्रालय के अंतर्गत अधीनस्थ कार्यालय के रूप में भारतीय औषध और होम्योपैथी के लिए औषध कोष आयोग की पुनर्स्थापना को अपनी मंजूरी दी है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए आयुष मंत्रालय ने। नेक्स्ट है आपका 3 जून 2020 को केंद्रीय मंत्रिमंडल ने कोलकाता बंदरगाह ट्रस्ट के के नाम में को अपनी मंजूरी दी, यानी कि उस कोलकाता बंदरगाह ट्रस्ट का नाम परिवर्तित करके क्या रखा गया है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी श्यामा प्रसाद मुखर्जी बंदरगाह ट्रस्ट। नेक्स्ट आपका फरवरी 2020 में समुदाय आधारित पोषण प्रबंधन लागू करने वाला देश का पहला राज्य कौन बना है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी मध्य प्रदेश। समुदाय आधारित पोषण प्रबंधन लागू करने वाला देश का पहला राज्य जो बना है वह मध्य प्रदेश है। नेक्स्ट आपका 16 फरवरी 2020 को आम आदमी पार्टी के अरविंद केजरीवाल ने दिल्ली के मुख्यमंत्री पद की शपथ ली। इससे संबंधित निम्न कथनों पर विचार करें। तो पहला कथन दिया गया है 11 फरवरी 2020 को घोषित दिल्ली विधानसभा के चुनाव परिणाम में आम आदमी पार्टी को सर्वाधिक बासठ सीटें प्राप्त हुई, तो ये जो है आपका सही है। और दूसरा दिया गया चुनाव परिणाम में भारतीय जनता पार्टी को आठ सीटें प्राप्त हुई थी, तो ये भी जो है आपका सही है। बीजेपी को कितनी सीटें मिली थी तो आठ सीटें, और आम आदमी पार्टी को कितनी सीटें मिली थी तो बासठ सीटें। तीसरा दिया गया अरविंद केजरीवाल ने लगातार तीसरी बार दिल्ली के मुख्यमंत्री के रूप में शपथ ली, तो तीसरा भी जो है आपका सही है। तो यहाँ आपसे पूछा गया है उपयुक्त कथनों में से सही कथन कौन-कौन से हैं, तो पहला, दूसरा और तीसरा तीनों ही जो है सही है आपका। तो आपका डी ऑप्शन जो है यहाँ सही हो जाएगा, एक दो तीन कथन जो है वह सही है। नेक्स्ट आपका 19 फरवरी 2020 को भारत सरकार द्वारा 22वें भारतीय विधि आयोग के गठन को मंजूरी प्रदान की गई। इस आयोग से संबंधित निम्नलिखित कथनों पर विचार करें।
पहला दिया गया है, यह ऐसे कानूनों की पहचान करेगा जिनकी अब कोई ज़रूरत नहीं है या वे अप्रासंगिक हैं, तो ये जो है आपका सही है। उसके बाद दूसरा है कि विधि और न्याय मंत्रालय यानी कि कानूनी मामलों के विभाग के माध्यम से सरकार द्वारा अग्रेषित किसी बाहरी देश को अनुसंधान उपलब्ध कराने के अनुरोध पर विचार करना, ये भी सही है। तीसरा है, गरीब लोगों की सेवा में कानून और कानूनी प्रक्रिया का उपयोग करने के लिए आवश्यक हो गए सभी उपाय करना, ये भी जो है आपका सही है। तो उपयुक्त कथनों में से सही कथन जो है आपको बताना है, तो तीनों ही कथन जो है सही है, तो यानी आपका जो है डी ऑप्शन सही हो जाएगा, सभी कथन सही हैं। नेक्स्ट आपका निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। पहला दिया गया है 19 जनवरी 2020 को मंजूरी प्राप्त 22वां विधि आयोग सरकारी राजपत्र में गठन के आदेश के प्रकाशन की तिथि से तीन वर्षों की अवधि के लिए गठित किया जाएगा, तो ये जो है आपका सही है। उसके बाद जो है भारतीय विधि आयोग का मूल रूप से गठन वर्ष 1955 में हुआ था, ये भी आपका सही है। तीसरा है इस आयोग का गठन प्रत्येक तीन वर्ष में किया जाता है, तो ये भी सही है। विधि आयोग का गठन जो है प्रत्येक तीन वर्ष में किया जाता है। उसके बाद चौथा है इक्कीसवें भारतीय विधि आयोग का कार्यकाल वह इकतीस अगस्त 2018 तक था, तो ये भी जो है आपका सही है। यहाँ जो है चारों ही कथन जो है सही है। तो उपयुक्त कथनों में से सही कथन बताना है आपको, तो चारों कथन सही हैं, यानी कि आपका सभी कथन सत्य हैं, डी ऑप्शन जो है वह सही हो जाएगा आपका। अगला प्रश्न आपका 18 फरवरी 2020 को उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा पेश बजट अनुमान 2020-21 के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। पहला दिया गया आपका प्रस्तुत बजट अनुमान पाँच लाख बारह हज़ार आठ सौ साठ दशमलव सात दो करोड़ रुपए, जो कि अब तक पेश किए गए बजट अनुमानों का सबसे बड़ा है, तो ये जो है आपका सही है। उत्तर प्रदेश के 2020-21 के बजट का का जो रहा पाँच लाख बारह हज़ार आठ सौ साठ दशमलव सात दो करोड़ रहा है, जो कि अब तक के इतिहास में जो है सबसे बड़ा बजट रहा है। दूसरा दिया गया है विगत बजट अनुमान की तुलना में यह जो है तैंतीस हज़ार एक सौ उनसठ करोड़ रुपए अधिक है, तो ये भी जो है आपका सही है। उसके बाद तीसरा दिया गया है कि प्रस्तुत बजट में शिक्षित बेरोजगारों के लिए मुख्यमंत्री शिक्षुता यानी कि अप्रेंटिसशिप योजना प्रस्तावित है, तो तीसरा भी जो है आपका सही है। और चौथा दिया गया है कि मुख्यमंत्री शिक्षुता योजना के तहत पच्चीस सौ रुपये प्रति माह की धनराशि प्रशिक्षण भत्ते के रूप में प्रदान की जाएगी, तो चौथा भी जो है यहाँ सही है। तो पूछा गया आपसे उपयुक्त कथनों में से सही कथन आपको बताना है कौन से हैं, तो सभी जो है सही है, तो डी ऑप्शन आपका सही हो जाएगा, सभी कथन सत्य हैं। नेक्स्ट आपका उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा पेश बजट अनुमान 2020-21 के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। पहला दिया गया है आपका कि बजट में सात विश्वविद्यालयों की स्थापना का प्रस्ताव है, तो ये सही है आपका। 2020-21 के बजट में नए सात विश्वविद्यालयों की स्थापना का जो है प्रस्ताव किया गया है। उसके बाद दूसरा है, बजट में फसल बीमा योजना का लाभ पहली बार मूल किसान के साथ ही बटाईदार को भी सुलभ कराने की व्यवस्था की गई है, ये भी आपका सही है। उसके बाद तीसरा है, राजकोषीय घाटा वह तिरपन हज़ार एक सौ पंचानवे दशमलव चार छः करोड़ रुपए अनुमानित है, जो कि सकल घरेलू राज्य उत्पाद यानी कि जीडीपी का दो दशमलव नौ सात प्रतिशत है, ये भी सही है आपका। उसके बाद चौथा है, वर्ष 2020-21 में खाद्यान्न उत्पादन का लक्ष्य छः सौ इकतालीस दशमलव सात चार लाख मीट्रिक टन एवं तिलहन उत्पादन का लक्ष्य तेरह दशमलव नौ शून्य लाख मीट्रिक टन निर्धारित किया गया है, तो ये भी जो है आपका सही है। तो उपयुक्त कथनों में से सही कथन आपको बताना है, तो सभी कथन जो है यहाँ आपके सत्य हैं, तो डी ऑप्शन जो है आपका सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है आपका, निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। पहला है कि 28 जनवरी 2020 को केंद्र सरकार ने देश की 10 और अति महत्वपूर्ण झीलों वेटलैंड को रामसर साइट घोषित किया है, तो ये जो है आपका सही है, पहला सही है। उसके बाद जो है इनमें उत्तर प्रदेश की छः झीलें हैं, पंजाब की तीन झीलें तथा महाराष्ट्र की एक झील शामिल है, तो ये भी जो है आपका सही है। इसके साथ ही वर्तमान में रामसर श्रेणी की कुल सैंतीस झीलें हो गई हैं, तो तीसरा भी जो है आपका सही है यहाँ। तो आपसे पूछा है उपयुक्त कथनों में से सही कथन बताना है, तो तीनों ही कथन जो है सही हैं, पहला, दूसरा एवं तीसरा, यानी कि आपका सभी कथन सत्य हैं, डी विकल्प जो है सही हो जाएगा। नेक्स्ट आपका 29 जनवरी 2020 को मंजूर चिकित्सा गर्भपात संशोधन विधेयक 2020 से संबंधित निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। पहला दिया गया प्रस्तावित विधेयक द्वारा चिकित्सा गर्भपात अधिनियम 1971 में संशोधन किया जाएगा, तो ये भी है आपका सही है। उसके बाद इसमें दुष्कर्म पीड़ित सगे संबंधियों के साथ यौन संपर्क पीड़ित और अन्य असुरक्षित महिलाएँ जैसे कि दिव्यांग महिलाएँ, नाबालिग भी शामिल होंगी, तो दूसरा भी जो है आपका सही है। उपयुक्त कथनों में से सही कथन बताना है, तो यहाँ पहला और दूसरा दोनों ही कथन जो है सही हैं, यानी कि आपका दोनों कथन सत्य हैं, डी विकल्प जो है सही होगा वह। नेक्स्ट है आपका 27 जनवरी 2020 को केंद्र सरकार ने असम के उग्रवादी समूहों में से एक National Democratic Front of Bodoland NDFB और दो अन्य संगठनों के साथ शांति समझौते पर हस्ताक्षर किए। इस संबंध में दिए गए कथनों पर विचार करें। तो पहला दिया गया है, इस समझौते का उद्देश्य बोडो की सामाजिक, सांस्कृतिक, भाषाई और जातीय पहचान को संरक्षित करना है, तो ये जो है आपका सही है। दूसरा दिया गया है, बोडो क्षेत्र के विकास हेतु 1500 करोड़ रुपए की विशिष्ट परियोजनाएँ भी शुरू की गई हैं, दूसरा भी सही है आपका। तीसरा है, बोडो आंदोलन में मारे गए प्रत्येक परिवार को 5 लाख रुपए की राशि मुआवजे के रूप में प्रदान की जाएगी, तीसरा भी जो है सही है आपका। और चौथा है कि बोडो कछारी कल्याण परिषद की स्थापना की जाएगी, तो ये भी जो है आपका सही है।
तो उपयुक्त कथनों में से सही कथन बताना है, तो सभी एक दो तीन चार जो है वो सही हैं, यानी कि डी ऑप्शन जो है आपका सही हो जाएगा, सभी कथन यहाँ सत्य हैं। नेक्स्ट आपका 11 जनवरी 2020 को भारत सरकार द्वारा पूर्वोदय का शुभारंभ किया गया, इससे संबंधित कथनों पर विचार करें। तो पूर्वोदय शुरुआत किया गया है, इससे संबंधित जो है कथन दिया गया। पहला है इसका शुभारंभ कोलकाता पश्चिम बंगाल से किया गया, तो ये जो है आपका सही है। पहला पूर्वोदय का शुरुआत कहाँ से किया गया, तो कोलकाता पश्चिम बंगाल से किया गया। उसके बाद जो है दूसरा दिया गया है पूर्वोत्तर राज्यों के विकास के संदर्भ में इस्पात मंत्रालय द्वारा पूर्वोदय की शुरुआत की गई है, तो दूसरा भी जो है आपका सही है। इसका शुरुआत किसके किस मंत्रालय के तहत किया गया है, तो इस्पात मंत्रालय के तहत किया गया है। दूसरा भी सही है। उपयुक्त कथनों में से सही कथन आपको बताना है, तो दोनों ही कथन जो है सही है, पहला और दूसरा, तो डी ऑप्शन आपका सही हो जाएगा, दोनों कथन सत्य हैं। नेक्स्ट है आपका तीन दिसंबर 2019 को दादर एवं नागर हवेली और दमन एवं दीव केंद्र शासित प्रदेशों का विलय विधेयक 2019 संसद में पारित हुआ, इससे संबंधित कथनों पर विचार करें। तो आप सभी को पता होगा जो है हाल ही में जो है दो केंद्र शासित प्रदेशों का विलय करके एक कर दिया गया है, दादर एवं नागर हवेली और दमन दीव को। तो पहला कथन दिया गया है यहाँ कि विलय के पश्चात इस नए केंद्र शासित प्रदेश का नाम दादर दादरा एवं नागर हवेली और दमन दीव होगा, तो ये जो है आपका सही है। उसके बाद दूसरा दिया गया है यह बॉम्बे उच्चतम न्यायालय के क्षेत्राधिकार में शासित होगा, तो दूसरा भी जो है आपका सही है यहाँ। और तीसरा दिया गया यह केंद्र सरकार द्वारा अधिसूचित अधिसूचित दिन से लागू होगा, तीसरा भी जो है आपका सही है। उसके बाद चौथा है कि इस विधेयक से प्रशासन एवं सेवा शर्तों और आरक्षण में कोई बदलाव नहीं होगा, चौथा भी जो है कथन सही है। तो उपयुक्त कथनों में से सही कथन आपको बताना है, तो यहाँ जो है आपका सभी कथन सत्य हैं, तो सी ऑप्शन सही हो जाएगा, उपयुक्त सभी जो है सही हैं। नेक्स्ट आपका दिसंबर 2019 में नीति आयोग ने सतत विकास लक्ष्य भारत सूचकांक एसडीजी इंडिया इंडेक्स 2019 का दूसरा संस्करण जारी किया, इसे संबंधित कथनों पर विचार करें। तो पहला दिया गया है तीन राज्य उत्तर प्रदेश, बिहार तथा असम, जो कि वर्ष 2018 में आकांक्षी श्रेणी में थे, सुधार करते हुए परफॉर्मर की श्रेणी में आ गए हैं, तो ये जो है आपका सही है। उसके बाद दूसरा दिया गया है इस सूचकांक में सत्रह विकास लक्ष्यों में से सोलह एसडीजी के संदर्भ में प्रत्येक राज्य और केंद्र शासित प्रदेश के प्रदर्शन को जीरो से लेकर सौ के पैमाने पर माना गया है, तो दूसरा भी जो है आपका सही है। तो उपर्युक्त कथनों में से सही कथन कौन सा है ये आपको बताना है, तो पहला और दूसरा दोनों ही सही है, तो आपका डी ऑप्शन सही हो जाएगा, एक एवं दो दोनों।
नेक्स्ट क्वेश्चन है अब आपका, दिसंबर 2019 में चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ यानी कि सीडीएस का पद सृजित करने को मंजूरी दी गई, इससे संबंधित निम्न कथनों पर विचार करें। पहला दिया गया है, वह रक्षा मंत्री के लिए प्रधान सैन्य सलाहकार की भूमिका निभाएंगे, तो ये जो है आपका सही है। सीडीएस जो है यानी कि चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ वह जो है रक्षा मंत्री के लिए प्रधान सैन्य सलाहकार की भूमिका निभाएंगे, सही है। दूसरा है, वे तीनों सैन्य सेवाओं के लिए प्रशासनिक कार्यों की देखरेख भी करेंगे, ये भी आपका सही है। और युद्ध के समय तीनों सेनाओं के बीच प्रभावी समन्वय कायम करेंगे, तीसरा भी सही है। और चौथा है कि वह रक्षा मंत्री के लिए प्रधान सैन्य सलाहकार की भूमिका निभाएंगे, तो ये भी सही है आपका। तो आपसे पूछा गया है कि उपयुक्त कथनों में से सही कथन आपको बताना है, तो यहाँ जो है आपका सी ऑप्शन सही हो जाएगा, उपयुक्त सभी कथन जो है वह आपका सही है। और पहले सीडीएस कौन बने हैं, यानी कि चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ कौन बने हैं, तो आप सभी को जो है पता होगा बिपिन रावत जो है पहले चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ बनाए गए हैं। नेक्स्ट आपका दिसंबर 2019 में नीति आयोग द्वारा जारी सतत विकास लक्ष्य भारत सूचकांक 2019 के संदर्भ में निम्न कथनों पर विचार करें। पहला दिया गया है कि भारत का समग्र स्कोर वर्ष 2018 के सत्तावन से बढ़कर वर्ष 2019 में 60 हो गया है, तो ये जो है आपका सही है। वर्ष 2018 में भारत का जो है रैंक कितना था, सत्तावन हो था, और वर्ष 2019 में बढ़कर कितना हो गया, तो 60 हो गया है। दूसरा है, भारत ने लक्ष्य स्वच्छ पेयजल और स्वच्छ ऊर्जा उद्योग नवाचार और आधारभूत ढांचा तथा वहनीय और स्वच्छ ऊर्जा में अधिकतम वृद्धि हासिल की है, ये भी जो है आपका सही है। उसके बाद जो है तीसरा दिया गया है, इस सूचकांक में केरल, हिमाचल प्रदेश तथा आंध्र प्रदेश शीर्ष तीन स्थान पर हैं, ये जो है कथन आपका सही है। तीसरा भी ये प्रश्न जो है आपका बीईओ के एग्जाम में पूछा गया था आपका, तो केरल जो है इसमें टॉप पर है, हिमाचल प्रदेश दूसरे पर और आंध्र प्रदेश जो है तीसरे स्थान पर है, तीसरा भी सही है आपका। और चौथा दिया है उत्तर प्रदेश का स्कोर जो है पचपन सूचकांक में चौबीसवें स्थान पर है, जबकि विगत वर्ष के सूचकांक में वह उनतीसवें स्थान पर था। तो चौथा भी जो है आपका सही है। उत्तर प्रदेश का रैंक जो है कितना है, तो चौबीसवें स्थान पर है, और जबकि पिछले वर्ष में जो है उनतीसवें स्थान पर था। तो आपसे यहाँ पूछा गया है उपयुक्त कथनों में से असत्य कथन बताना है, यहाँ ध्यान से देखिएगा, असत्य कथन आपको बताना है कौन सा है। तो यहाँ जो है आपका सभी कथन जो हैं सत्य हैं, असत्य जो है कोई भी नहीं है, तो आपका ऑप्शन सही हो जाएगा डी विकल्प जो है सही हो जाएगा, उपयुक्त में से कोई नहीं। आपसे असत्य पूछा गया है तो कोई भी जो है असत्य नहीं है, डी ऑप्शन सही हो जाएगा, उपयुक्त में से कोई नहीं। नेक्स्ट आपका दिसंबर के अंत 2019 में जारी रिपोर्ट के अनुसार भारत को वर्ष 2020 से 25 तक पाँच ट्रिलियन डॉलर के जीडीपी हासिल करने हेतु अवसंरचना परियोजनाओं पर कितने ट्रिलियन डॉलर खर्च करने होंगे? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए एक दशमलव चार ट्रिलियन डॉलर। नेक्स्ट आपका I S F R यानी कि भारतीय वन रिपोर्ट 2019 के संदर्भ में नीचे दिए गए कथनों पर विचार करें। पहला जो दिया गया है आपका कि देश में कुल मैंग्रोव कवर ये चार हज़ार नौ सौ पचहत्तर वर्ग किलोमीटर हैं, जो कि देश के कुल भौगोलिक क्षेत्र का जीरो दशमलव एक पाँच प्रतिशत हैं। तो ये आपका सही है। जो है I S F R दो हज़ार उन्नीस की रिपोर्ट के अनुसार जो है देश में कुल मैंग्रोव कवर कितना है तो चार हज़ार नौ सौ पचहत्तर वर्ग किलोमीटर है, जो कि देश के कुल भौगोलिक क्षेत्रफल का जीरो दशमलव एक पाँच प्रतिशत है। तो पहला सही है आपका। और दूसरा जो कह रहा है कि देश के सर्वाधिक मैंग्रोव आच्छादित चार राज्य या संघीय क्षेत्र क्रमशः हैं पश्चिम बंगाल, यानी कि सर्वाधिक मैंग्रोव आच्छादित जो राज्य है वह पश्चिम बंगाल है बयालीस दशमलव चार पाँच प्रतिशत के साथ, और दूसरे स्थान पर गुजरात है तेईस दशमलव छः छः प्रतिशत के साथ, और तीसरे नंबर पर अंडमान निकोबार द्वीप समूह है बारह दशमलव तीन नौ प्रतिशत के साथ, और चौथे नंबर पर जो है आपका आंध्र प्रदेश है आठ दशमलव एक दो प्रतिशत के साथ। तो ये भी जो है आपका सही है, दूसरा भी कथन सही है। तीसरा दिया गया है उत्तर पूर्वी क्षेत्र में कुल वनावरण एक लाख सत्तर हज़ार पाँच सौ इकतालीस वर्ग किलोमीटर हैं, जो कि इसके कुल भौगोलिक क्षेत्र का पैंसठ दशमलव जीरो पाँच प्रतिशत हैं। तो ये भी जो है आपका सही है। और चौथा कह रहा है कि मैंग्रोव वनावरण में सर्वाधिक वृद्धि दर्ज करने वाले तीन राज्य जो है गुजरात है, महाराष्ट्र है तथा उड़ीसा है। याद रखिएगा इसमें कह रहा है कि वृद्धि करने वाले राज्य, तो सर्वाधिक वृद्धि जो है वह गुजरात किया है, महाराष्ट्र, उसके बाद उड़ीसा, और सर्वाधिक जो है मैंग्रोव, मैंग्रोव आच्छादित जो है कौन सा राज्य है तो वह पश्चिम बंगाल है। तो ये भी जो है आपका सही है। और पांचवा दिया गया है देश का कुल बांस धारित क्षेत्र वह एक लाख जो है साठ हज़ार सैंतीस वर्ग किलोमीटर है। तो आपसे कह रहा है कि उपयुक्त कथनों में से सत्य कथन कौन सा है, तो यहाँ सभी जो है कथन सही है, पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा और पांचवा सभी कथन जो है वह आपका सत्य हैं। तो डी ऑप्शन सही हो जाएगा, सभी कथन सत्य हैं। तो दोस्तों जो है ये था आपका राष्ट्रीय घटनाक्रम से जुड़े कुछ महत्वपूर्ण करंट अफेयर्स। यदि वीडियो पसंद आया हो तो लाइक शेयर कर दीजिएगा, और चैनल पर पहली बार आया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके साथ में बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, जिससे आने वाले अगले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको पहले मिल जाए। और इसका पीडीएफ आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगा, नीचे डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक दे दिया गया है, वहाँ से ज्वाइन करके आप पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। तो दोस्तों वीडियो को पूरा देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।